जन्पद बरेली की नगर पंचायत थिरिया निजावत खांसे चेर्मेन पद के प्रत्याशी नौशाद अली खान उर्फ बल्ला ने हजरत मौलाना शाह शराफट अली मिया के 55 वे और्ज के मौके पर नौशाद अली खान परिवार की ओर से उर्ज ए शराफती में आने वाले देश विदेश के लाखों जायरीनों को दिली मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि उर्ज में आए सभी अकीदत मन्द जिस अकीदत और महबबत के साथ उर्ज ए शराफती में आए है उसी मोहबबत के साथ हमारे शहर वासी भी बाहर से आये जायरीनों को दरगाह पर हाजरी का मौका दे बाहर से आये जायरीनों को किसी किस्म की उर्ज के दोरान कोई दिक्कत पेश ना आए सभी लोग आपसी भायचारे और मोहबबत के साथ उर्ज शरापती मनाए इसके साथ ही नौशाद अली खान उर्ठ बल्ल ने हजरत मुहम्मद सहब के यौमे पैदाईश जश्टने इद मिलादुन नभी सलललाहु अलही वसलम की सभी देश प्रदेश एवं बरेली वासियों को दिली मुबारक बात पेश करते हुए कहा कि सभी देश वासियों को जश्टने इद मिलादुन नभी बहुत-बहुत मुबारक हो। इसके साथ ही सभी लोगों से अपील है कि दरगाह आला हजरत की गाइड लाइन पर अमल करें। पुराने शहर एवं नए शहर से उठने वाले जुलूस में शामिल सभी एंजुमनों के जिम्मेदारों से उम्मीद करता हूँ कि हजरत सुभानी मिया हुजूर ने जुलूस में शामिल सभी एंजुमनों में दीजे बजाने पर पाबंदी की है। उस पर अमल करते हुए सभी अंजुमनों के जिम्मेदारों एवं शेहर की आवाम को सरकार की आमद का जश्न, जश्ने ईद मिलादुन नभी दरगा आला हजरत की गाइड लाइन के हिसाब से ही मनाएं। और मुहम्मद साहब के आखिरी संदेश पर अमल करते हुए समता मूलक समाज जहां पर उच नीच, विद्भाव, अगरा पिछडा, अमीर गरीज, गोरा काला, सब एक समाज। हजरत मुहम्मद साहब के जनम दिन के अफसर पर सभी को संकल्प लेना चाहिए, कि उनके संदेश पर अमल करते हुए आपसी भायचारे अमन और मोहबबत का पैगाम दुनिया को दे। इसी के साथ एक बार फिर मैं नौशाद अली खान उर्फ बल्लत जशने एद मिलादुन नभी की सभी देशवासियों को दिल की गहराईों से मुबारक बात देता हूँ।